आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसे मन न्यूज चैनल इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्राकन मैं हूँ आपके साथ स्वाती शुकला कुमार इस खास पेशकष में आज हम बात करेंगे राम नगरी में होने वाली बीजेपी की बड़ी बैठक को लेकर दरसल दतावडे और तरुन चोग शामिल हो रहे हैं वड़ी बात ये है कि ये बैठक अपने आप में खास है क्योंकि 22 जन्वरी को रामलैला की प्राण प्रतिश्था है और उसके कुछ समय बाद लोग सभाचुनाव है और इस बैठक में प्राण प्रतिश्था समारों की तैयार प्रतिश्थान प्रतिश्था तैया और है तो इसी मुद्दे पर करेंगे बात चीत एक खास पैनल के साथ लेकिन उसके पहले बयान और रपोर्ट्स देखिए इस से विपक्ष में हतास है अधास विपक्ष नकारात्मक बाते कर रहा है जब इतना बला इविजन हो रहा है विष्व भर के लोग पार राम भक्त महां जो गए तो उसकी तैयारियों के लिए मान्ये मुख्यमंतरी जी नहीं पानिय परदान उंत्री जी में बारी नजर रखे हैं किसी राम भक्तों ऐसी विदा ना हो और जो विपक्ष राम भक्तों पे गोली चलाता हो भारते इंता पार्टी का कार्य करता राम भक्तों के लिए पलक पाउड़े बिछाए बैटा है वो एतियासिक दिन बाइस जन्वर स्वागत के तैयारी हर छेतर में हो रही है उसके कोने कोने में जिसमें अजुद्या में राम मंदिल पर घटना घटी थी वहां पर बिना किसी नयाए पालिका के निर्देश के बिना किसी प्रस्प्रस्थिक आदेश के बड़े पैमाने पर अर्जाक तक्तों ने जो साथ लिए उसमें जो गोली चलवाई थी वह सरकार का अपना करतब में निभाए था रही बात एस्पी सिंग मघेल भी उसमें समाजवादी पार्टी में थे जिस समय के वो बात कर रहे हैं वो भी समाजबादी पार्टी में थे लेकिन हम जनता के मुद्धों की बात करते क्योंकि हम एक राजनैतिक दर्व हैं अबरा दायत तो है कि हम जब सरकार में हो तो युगाओं किसानों देश के आम आदमी के लिए काम करें जोकि भारती जनता पार्टी नहीं कर रही हैं सिर्फ उत्योप्तियों के लिए काम किया जा रहा है और जब बिपक्स में हो तो जनता की आवाज उठाए हम वो काम कर रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी प्रदर्शन कर रही है सरकार से जो वादे थे उस पर मांग पूछ जवाल पूछ रही सरकार से लेकुन उस पर बीजेपी की नेता जवाब नहीं देते जाती जनगर रहना की बात कर रहे हैं उस पर बीजेपी की नेता जवाब नहीं देते दलितों महिलाओ पर इत्तरा अत्याचार क्यों हो रहा है उस पर चुप हैं सिर्फ धर्व की आड़ ली जा रही से 2024 में कुछ भी होने वाला नहीं जनता ने बदलाओ का मन बना लिया इंडिया बंदन कंग्रिस बार्टी की नेतरतों में 2024 में सरकार बनाने जारा भाजपा सत्ता से बाहर होने जा रही है और इनी तयारियों में आज अयोध्या में बाकायदा भारती इंता पार्टी संगठन के राष्ट्री पदधिकारी मौझूद रहेंगे सरकार के मंतरी, कैविनेट मंतरी, विधायक सांसद मौझूद रहेंगे और सभी लोग सभाओं से 2000 लोगों को दर्शन किस तरह से कराया जाए 25 मार्श तक जिस तरह का अभिहान चलना है, दर्शन अभिहान चलना है व्यापक स्तर पर इसका प्रचार प्रसार किस तरह से किया जाए और सांसद विधायकों को भी किस तरह से उनके जिम्मेवारियों का निर्वहन करना है इस बारे में आज आयोध्या में ये बैठक होगी जिसमें ना सिर्फ दिशार देश दिये जाएंगे बलकि मुख्यमंतरी योगी आदितनाद भी पहले हाफ में इस बैठक में मौजूद होंगे और फिर बियल संतोष और सुनील बंसल जैसे पतादिकारी ना सिर्फ बातचीत करते हुए नजर आएंगे बलकि एक पूरा बड़ा खाखा बड़े कैनवर्स पर तयार होगा पच्चिस तारिक तक बड़े पैमाने पर जिस तरह दर्शन कराए जाएंगे और कोई भी रामभक्त अचूथा ना हो इस मौके से इस बात को सुनिश्चित करने के लिए बड़ी बैठक बुलाई गई है कैमरमेन दीपक के साथ अभी शेक सिंग तो देखे आयोध्या में ये बड़ी बैठक बुलाई गई है जिसमें किस तरह से राममंदे की प्रानट प्रतिष्ठा को लेकर तैयारिया अंतिम चरन में है इसको लेकर चर्चा होगी खासी खास के साथी लोगसभा चुनावों में वेहद नस्दी की अगर देखी जाया तो है बन लोगसभा चुनावों और साथी साथ देखे चर्चा इस बात पर भी होगी की कैसे लोगों को आसानी से प्रभूर श्री राम के दर्शन हो सके इस पर पूजा पाठ हो के किस तरह से कारिक्रम होने वाला इस पर भी चर्चा होगी लेकिन इसके साथी देखी स्वामी प्रसाद मौरी का बयान भी इस वक्त सुर्खियों में है विए विवादत बयान दे के अब समाजवादी पार्टी की मुश्किले बढ़ाते हुए अब प्रसाद मौरी के एक बार फर से बिगड़े है बोल इसके बाद अब किस तरह से सियासी भूचा इस वक्त उत्तर प्रदेश की राजनीती में देखने को मिल रहा है लेहाजा इस बैठक में भारती जनता पार्टी राश्क्री नेत्रत्व की बात की जाए तो चाहे वो बीयल संतोष या सुनील बंसल वो मौजूद रहेंगे और इसके अलावा भारती जनता पार्टी के सांसद विधायकों के अलावा पार्टी के अलावा सरकार के भी यानि प्रदेश अदिक उपेंदर चौधरी के लावा डेप्टी सीम ब्रिजेश पाठक मुख्यमंत्री योग्यादितनाथ और साथी साथ बाकी जो बड़े चेह पागिता होनी है जिन लोगों को दर्शन के लिए बुलाया जा रहा है उसके अलावा भारती जनता पार्टी ब्यापक कारिकरम की शुरुवात करने जा रही है जो दर्शन कारिकरम जिसका नाम दिया जा रहा है और 25 मार्च तक सभी लोगसभा सीटों में लगभग और इसके अलावा सरकार और भारती जनता पार्टी के पतादिकारी करते हुए नजर आएंगे एक व्यापक तरीके से ना सिर्फ राम लला के दर्शन के लिए पलक पावड़े बिछाये जाएंगे बलकि बड़े व्यापक इंतिसाम किये जाएंगे ताकि जादा सादा इस बात को लेकर आज ये बड़ी बैठक बुलाई गई है बैठक में ना सिर्फ रणीती बलकि आने वाले वक्त में जादा से जादा लोगों को कैसे श्री राम दर्शन लाब हो पाएं इसका इंतिजाम किया जाएगा और कैसे उसकी रणीती रूप रेखा रोड माप बनाया इसको लेकर चर्चा होगी बिलकुल इसको लेकर चर्चा होगी और लखनाओ से मेरे सयोगी अभिशेक जुड़े होगी अभिशेक में आपसे एक और सवाल किया था जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौरे की तरफ से कार्स से वकोग पर गोली चलाना जायस करार दिया है अब इस बयान के बाद से किस तरह की प्रतिक्रियाओं का दौर वहाँ पर उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रहा है क्योंकि आल ही में अभी डेपटी सीम का बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि जो अखिलेश यादव लिखकर देते हैं वही स्वामी प्रसाद मौरे बोलते हैं ये बात केशव प्रसाद मौरे की तरफ से कही गई है बिलकुल इस बात को लेकर अगर कहा जाए तो सौई प्रसाद मौरे अपनी इस तरह की बदजबानी के लिए पहली बार चर्चा में नहीं आये इस से पहले भी वो सानातन धर्म हिंदुत्व को लेकर कई सार कि अगर के लिए नहीं इस से नहीं रहा जाता है लिए पार्टी को लेकर सवाल उठाए जिये कहा कि हिंदु कोई धर्म नहीं तब बाकाइदा डिमपल यादो की तरफ से मैंपुरी में बैया दिया गया कि यह नहीं का निजी वयान है पार्टी को इससे लेना देना नहीं बिल्कुल अभिशेक देखिए स्वामी प्रिसाद मौरे लगातार बयान बाजी कर रहे हैं लेकिन उन्हें कोई रुकने वाला फिलाल नज़र नहीं आ रहा है अभिशेक हमारे साथ दो महमान भी जुड़े हुए हैं मुट्रा भी रुक कर लेते हैं उनसे भी ज़र समझ लेते हैं विश्वदेव राव जी मैं आपके पास आऊंगी देखे जिस तरह से अब बैठकों का दौर भी लगातार आयुद्या में जारी है आज बीजपी की बड में की कोशिश करेंगे आपसे सर की देखे स्वामी प्रसाद मौर जिस तरह से लगातार बयान बाजी दे रहे हैं कभी वो रामचरित मानस की प्रतियां जलाते हैं कभी वो विवादत बयान देते हैं रामचरित मानस पर कभी साधू संतों को आतंकी कहते हैं ब्रामर समाज पर निशाना साथते हैं प्राण पुतिष्ठा को ड्रामा करार देते हैं अब क्या लगता है इस तरह के बयान बाजी को थमना थामना चाहिए समाजवादी पार्टी के तरफ से क्योंकि अकलेश आदव ने इस तरह की बयान बाजी देने से मना किया लेकिन रोकते भी नहीं है क्यों आखिर इस तरह के बयान बाजी सामने आती है स्वामी प्रसाद मौरी की जैसे डिμपल यादव हो गए श्रपाल सिंग यादव हो गए अकलेश यादव सौयम कई दिनों से बयान दे रहे हैं कि राम जब बलाएगे राम मंदिर में जब जाना होगा बगवान जब भुलाएगे तो हम जाएगे तो इनकी बयान बाजी इनकी निजी लगती है मुझ पार्टी द्वारा ये स्टैंड नहीं है, क्योंकि आज भी कल परसों डिंपल यादव का बयान आया, और आज सुबार शिपाल सिंग यादव का बयान आया, ये कहते हुए कि राम सब के हैं, जो बीजेपी के नहीं है, और मुझे लगता है ये स्टैंड विपक्ष का यही होन भी चाहिए कि भाई, एक मंदिर बन रहा है, सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के बाद बन रहा है, तो इस तरह की अनरगल बयान बाजी और देश में आपतीजनक बाते कहके एक विगटन करना ये ठीक नहीं है, और मुझे नहीं लगता है कि समाजवादी पार्टी के लोग बड़े निता है, इसका समर्थन करते हैं, दूसरी बात स्वाफी, जहां पर चैपी के रणनीती की बात करें, देखे, राम मंदर उन्होंने खुल के बोला था, शुरुआत से, हम मंदर बनाएंगे, हम मंदर के कारसेवक हैं, हम मंदर बनवा के ही रहेंगे, और आज देख सुनील बंचल हैं, जो पहले-पहले यहां यूपी का प्रभार देख चुके हैं, बीजेपी प्रदेशा देख शेमभुपे चौदरी यह, यह सब लोग एक रणनीती जो तयार कर रहे हैं, कि लोकल बूत लेवल का जो हम देख चुके हैं, कि बीजेपी जहां बूत लेवल दो महीने बाद चुनाओं में जो दर्शन करके आएगा, उसके उपर कहीं न कहीं वो प्रभाव पढ़ेगा, कि बीजेपी न अपनी बाद कहीं और अपनी बाद पर खरे उत्रे, तो वो कहीं न कहीं वो तब्दील होगा, वोट बैंक में, बीजेपी की रणनीती लोक सबा जादव का बयान इसको लेकर एक इंटर्व्यू के दौरान सामने आया था, इसमें उन्होंने काया कि गोली चलवाने पर हमें अफसोस है, लेकिन अब स्वामी प्रिसाद मौरे के इस तरह के बयान-बाजी का आखिर मतलब क्या है? स्वामितवी प्रिसाद मौरे जी इस स्वाती हमेशा सी प्रकार के विवादित बयान देते आया है और आप देखें के यह बौलाहट है, अब यह पहले मोदी विरोधी हुआ करते थे और अब यह धर्म विरोधी हो चुके है आप रहें, कि आप हमें कि बहूलिस एकि ए च कौन लेगा? 2013 में जब दंगे हुए थे मुझपर नगर के, तो उस समय पर क्यों नहीं गोली चलाने के आदेश दिये गए थे? उस समय तो सभा की कॉवर्मेंट थी, यदि अराजक तत्वो को रोकने के लिए आप गोली चलाने का इस परकार का नियम निकालते हैं, इस परकार के दंगे हैं, आप ये बताई कि कितनी सारी अवैद मस्जदें बनी होई हैं, उसके खिलाफ क्या किया अभी पक्षने आज तक? तो ये बड़ी दुख की बात है कि इतना भाव्य काम हो रहा है, इतना राम मंदिर बन गया है और प्रभु रामलला प्रतिश्चित हो रहा है और उस समय इस प्रकार के विवायदत बयान देना, ये मतलब सीधा एक तरक है कि 80% जो आबादी भारत में हिंदू रहती है, या विश्व में जो हिंदू आबादी है, उसके खिलाफ है प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिश्चा का इंतिजार कर रहे हैं, ऐसे में इस तरह के नकरात्मक बयान बाजी करना, क्या लगता है इसका कहीं न कहीं खामियाजा लोकसभा चुनावों में देखने को मिलेगा समाजवादी पार्टी को, साथी अब इंडिया अधन पर भी श्वाती बिल्कुल सही बात पर लिए आपने, जिया जी ने भी बहुत अच्छे पॉइंट उठाए, मेरा कहना दूसरा है, आप इस विवात को इस बात को एक अलग नजरियर देखिए, आप बोलते हैं उत्तरपदेश के निता हैं, उत्तरपदेश में कितना फंड आएगा, कितना बिजनस आएगा, शिर्फ एक आउध्या मेरा मंदिर बनने के होजा से अभी सोचा है आपने, अभी तक जो इन्वेश्मेंट ऑपरचून्टीज आई हैं आउध्या में लेके, इंटरनाशनल फ्लाइट आउध्या में चालू हो रही है, नया रेइव जो चीजे देखें, पैसे की सोच रखिया अगरा, सिर्फ शुद्ध, तो उसमें भी आप देखेंगे, आउध्या की वजा से, एक तो capital investment, infrastructure investment, जो capability जो बढ़ रही हैं उत्तर प्रदिश के लोहों के लिए, वो अशीनित हो गई है, तो आप नजरिया बदले, सम्मेर अमेरा अम्रोध होगा, स्वामी प्रसाथ मौर्या, एक बात और बोलना चाहूंगी, हमारे यह कुछ नया नहीं है, temple ecosystem बहुत पुराना है, ancient times से चला रहा है, temple जो भी होते थे, जो मंदिर होते थे, वो swam में एक website केंद्र हुआ करते थे, वहां पर बहुत सारी ऐसी गतिविदिया होते थी जहां पे की दूसरे प्रदेशों से लोग आते थे, कला का एक दूसरे से आजओना रहा होता था, विचारों को आजओना बात सकता है यह देखने की बात है इसके साथ में मैं बोलूगी कि एक डिवोशनल टूरिजम स्टार्ट हो रहा है पूरे देश में देश-विदेश से लोग आएंगे और और यहां पर कितनी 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 वित्य व्यवस्था बढ़ेंगी आप देखिए सभी लोगों के लिए सामा से सहमत होंगे कि देखे एकॉनमी जिस तरह का आप जिक्र कर रहे थे मंजुरी जी जिक्र कर रही थी कि देखे एकॉनमी के बूस्ट तो मिलेगा ही लेकिन देखे ना सिर्फ देश ही बलकी विदेशों में भी इस दिन के जश्न की तैयारी हो रही है अब देखे कार सेवों प्रतिया जलाई गई थी राम विरोधी हैं इस पर आप क्या कहेंगे सर जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौरी बयान देने था और कुछ देर पहले आपने कहा था कि देखें समाजवादी पार्टी ऐसा नहीं चाहती लेकिन जब रामचरित मानस को लेकर उनकी प्रतिया जलाई गई थी रामचरित मानस की स्वामी प्रसाद मौरी की तरफ से जिसके बाद बयान बाजी भी स्वामी प्रसाद मौरी की तरफ से की गई थी और उसके बाद महास्चेव बनायत दिया जाता है स्वामी प्रसाद मौरी को प्रमोशन होता है लेकिन कहीं न कहीं आपको नहीं ल लेकिन जो ग्राउंड लेल पर समाजवादी पार्टी को कोई फाइदा नहीं हो रहा है लेकिन कैसे नुकसान का खामियाजा जो है वह समाजवादी पार्टी भरेगी यह देखना मैं पर पूंड का राव साब आपनी बात पूरी करें फिर बंजुरी जी के पास में जाओंग आप हिमाचल के मुखवंत्री हैं उनका ब्यान सुनिये बला ही संत्लिब ब्यान है ति भाई राम जब बुलाएंगे हमें नौता मिले ना मिले हम राम के दरबार में जाएंगे एक संत्लिब ब्यान होई भाई राम सबके हैं वोई सिर्फ बीजेपी के नए आम है हाँ वोट बैंक के हिसाब से चले वोट बैंक को अपडेट सामने निकल कर आ रही है क्या कितने बज़े से मीटिंग शुरू होगी साथी साथ आयोध्या में कौन-कौन पहुच चुका है फिलाल देखे बड़ी जानकारी इस वक्त की सामने आ रही है मीटिंग शुरू होने से जुड़ी है जानकारी सामने आ रही है कि मीटिंग इस वक्त फिलाल शुरू हो चुकी है अभीशेग जी आप बिलकुल बैठक शुरू हो चुकी है क्योंकि मुक्यमंत्री को बैठक के ठीक बाद बाकी कारिकरों में भी जाना होगा लियाज मुक्यमंत्री के समक्षिये बैठक के शुरूआत हुई है बील संतोष और जो संगठन के बाकी पदादिकारी है कहा जाए कि राश्ट्री स्तर के जो पदादिकारी है सुनील बंसल और साथी साथ प्रदेश अद्यक भुपेंदर चौधरी के अलावा सांसद और भारती जंता पार्टी की उत्तर प्रदेश की जो सरकार है उसके बड़े चेहरे यानी डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक और आला कैबिनेट मंत्री परेटन मंत्री ठाकुर जैवीर सिंग के अलावा और भी कई कैबिनेट मंत्री बैठक में मौझूद है बैठक में ये पूरी तरह से एक रोड मैप सुनिश्चित किया जाएगा और बैठक के शुरुवात में ही जो संगठन मंत्री है सुनील बंसल उनकी तरफ से और साथी साथ बियल संतोष की तरफ से रूप रेखा रखी गई कि किस तरह 25 मार्ज तक ये व्यापक तरीके से ज जिन जिन राज्यों में उनकी सरकार है या नहीं भी है वहां पर भी जमीनी स्तर तक जाकर हर लोकसभा का जो इलाका है उसमें 2000 लोगों को चिन्हित कर उनको ये लाप दिलाया जाएगा और फिर आगे भी कोशिश की जाएगी कि जादा से जादा लोग इस दर्शन लाप को उठा पाएं लेकिन फिलहाल ये कारियोजना बनाई जा रही है इसमें किसकी क्या भूमिका रहेगी लोगसभा की कौन सी सीटे होंगी किस तरह का प्रारूप होगा शुरुवाती दौर में किन सीटों के लोगों को बलाया जाएगा फिर कौन लोग आएंगे और जोगरफि बहुत शुक्रिया आपका साथी राव साब और मंजरी जी आप दोनों का भी बहुत शुक्रिया करूंगी मैं आप इंडिया नीज उतर प्रतीश उतराकंड से जुड़ें